Telecom regulator TRAI तीन हफ्ते में mobile phone caller ID system जारी कर देगा। इस सिस्टम के बाद मोबाइल पर True Caller इंस्टाल करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। TRAI की कॉलर आईडी में ग्राहक की KYC डिटेल का इस्तेमाल किया जाएगा। यानी कि अब आपको TRAI एक ऐसी सुविधा देगा जिससे आपको ये पता चलेगा अगर कोई अननोन नंबर है तो ये नंबर किसका था। सर, क्या वजह है इसे लाने की और ये कैसे काम करेगा सिस्टम?
ये ज़रूरत पहले से थी TRAI को या भारत के रेगुलेटर्स को कॉलर आइडेंटिफिकेशन के लिए, क्योंकि उससे स्पैमिंग हो रही है, पूरे देश में जगह जगह साइबर फ्रॉड हो रहे हैं, उनको रोकने के लिए काम पहले से करना चाहिए था और ये काम एक प्राइवेट कंपनी True Caller कर रही थी। अब TRAI ने इसके बाद सरकार की सिफारिश पर भी और बाकी आ, बाकी लोगों की मांग पर भी एक सिस्टम इंट्रोड्यूस करने के लिए कहा है। TRAI की तरफ से बात कही गई है कि तीन आ, अगले तीन चार हफ्ते में शुरू हो जाएगी, पर उसका स्ट्रक्चर क्या होगा ये पता नहीं है। शायद TRAI कोई ऐप जारी करेगी, वो ऐप होगा या नेटवर्क के साथ साथ इस पूरे सिस्टम को बिल्ड किया जाएगा। लेकिन जो सिस्टम दिख रहा है, जो पता चल रहा है उस हिसाब से जो फ़ोन धारक का KYC है उस डेटाबेस का इस्तेमाल उसकी पहचान बताने में किया जाएगा। यानी आपके फ़ोन के ऊपर अगर किसी की कॉल आती है और वो कॉल किसी के KYC पर है जिसका नाम उस पर दर्ज है, तो वो कॉल कॉलर आईडी के तौर पर इसमें दिखाई देगी। True Caller से ये सिस्टम कितना फ़र्क होगा ये भी कहना मुश्किल है, पर True Caller जैसी एजेंसियां और भी फैसिलिटीज़ देती हैं, स्पैम मार्क करने की फैसिलिटी देती हैं, बहुत सारे और और सुविधाएं देती हैं। ये सिस्टम कितना रोबस्ट होकर आएगा और True Caller की तुलना में कितना बेहतर होगा या उससे थोड़ा कमतर होगा, ये इसका प्रयोग करने पर पता चलेगा। लेकिन कॉलर आइडेंटिफिकेशन के में रेगुलेटर का सीधे आना एक महत्वपूर्ण फैसला है और इससे कम से कम बहुत सारे लोगों को को इस बात की राहत मिलेगी कि जो स्पैम कॉल्स आती हैं जिनकी वो पहचान नहीं कर पाते हैं। True Caller ने इस संदर्भ में, में काफ़ी सारी सुविधाएं दे रखी थी, लेकिन उसके साथ True Caller चूंकि एक ऐप है तो वो आपके डेटा और आपकी सूचनाओं की जानकारी भी उसके साथ हासिल करता है।